हेलो वीवर्स आज मैं आप लोगों के लिए मैक्सिकन राइस की रेसिपी लेके आई हूं यह बहुत ही मज़ेदार बनते हैं और मैं इसे जो हूं आज इंस्टेंट वाट में बनाऊंगी आप चाहें तो नॉर्मल तरीके से भी पर दिले में बना सकते हैं इसके लिए हमें एक कप माटर चाहिए फ्रोजन एक कप हमें कैन कॉर्ण चाहिए स्वीट कॉर्ण और किड्नी बीन्स लाल लोबिया वह भी कैन वाला एक कप चाहिए टमाटर एक चाहिए बड़ा और गार्लिक एक टीव स्पून चॉप चाहिए हरी मिर्चे चाहिए चारा दर चॉप और हरा धनी आदा कप चाहिए आदा कप शमला मिर्च चॉप करके चाहिए हरी पेास चाहिए आदा कप चॉप किया हुआ और काली मिर्च पिची भी चाहिए एक टीजपूँ और गैनो चाहिए एक टीजपूँ नमक चाहिए एक टेबिल स्पून, जीरा पॉर्डर चाहिए एक टी स्पून, और क्रेश रेड पेपर चाहिए वन टेबिल स्पून, नमक हो में चाहिए अपने मर्जी इमदाबिक डाले, वैनिगर चाहिए दो टेबिल स्पून, और आयल चाहिए तीन टेबिल स्पून, चले शुरू करते हैं, और डेफिनिटली राइस तो चाहिए, आदा किलो, पहले पानी में भिगो दें, आदे गंटे पहले, यह अब हम सौटे का मोड आउन करके, तीस मिनिट के लिए आउन होते हैं यह, जितने मिनिट भी आपको कुकिंग करनी है, तो अब यह मेरा पैन गरम हो इसमें मैंने तीन टेबल स्पून ऑइल डाल दिया, फिर इसमें हम गर्लिक डालेंगे चॉप्ट, उसको कुछ सेकंड सौटे करेंगे, फिर पैस डाल देंगे चॉप्ट, बहुत ही मज़ेदार यह बनते हैं राइस, अब मैंने इसमें मटर भी डाल दिया है, और टेमाटर जो एक बताया था उसको ग्राइंडर में बार एक पीस लिया था, वो डाले है, अगर आप प्यूरी डालना चाहते हैं तो बो डाल दें, और दो टेबल स्पून कैचप के डाले हैं, यह आप्शनल है, आपको पसंद है कैचप तो डालें और ना डालें, फिर तौका सा भूरेंगे, अक करमें क слов मेह अत मिअ पर फिर एक टेबल स्पून कटीवी लाल मिर्च оं रहा मुझ में रोफाड यह उसकून और और एक प्यसपून प्यसेवी करले मिर्च- और एक अपर लोगराच आप पर वे शिम्ला बेज डालेंगे और तोटे बिल स्पुन सिर्का डालेंगे दीज डालेंगे एक अप कॉण डालेंगे यह सब मैंने कैन की यूज किया है ताकि असानी से फटर फट बन जाए राइस अब आदा किलो चावाले तो दो कप हम इसमें पानी डालेंगे इसके पर चावाल डालकर मेक्स कर देंगे अच्छी तरह से हर इमर्चे भी डाल देंगे जो मैंने बताई थी चौप करके और बस पिर उसको अच्छी तरह से बन करेंगे और यह चेक करेंगे कि वेंट खुला हुआ तो नहीं है इसको बन करेंगे उसके बाद फिर के लियर का बटन दबा कर आफ कर देंगे सौटे मोट और फिर हाई प्रेशर में चार मिनट के लिए पगने के लिए रख देंगे और उसके बाद जब चार मिनट हो जाएंगे तो लोग पर बारा मिनट रखेंगे उसे और फिर प्राइस तयार बिलकुल अब इसमें जो है बाकी चीज़ा जो बची में वह डालेंग इसमें यह बहुत ही मज़ेदार रही सेयार होते हैं और जट पड बन जाते हैं यह से चिकन स्ट्रिप के साथ सार्फ किया है पर इंशालला किसी चीरे स्ट्रिप के साथ दोबारा आऊंगी अपना ख्याल लगए अबियत के लोगों का ख्याल लगए खुश रहें और ख्या ओुश G myös ऊाल लगए प्याल रहें सेयार है ख्याटर शेंब। कर लगए मैं यह सायर सेंगल पॹश रहें अच्व…